हेलो स्टुडेंट स्वागत है आपका अपने ट्यू चैनल स्टार लाइन कोचिंग सेंटर में तो आज हम लोग देखेंगे क्लास तेंथ का मोडल पेपर जो है मोडल पेपर वन यानि कि हम लोग टोटल पाच मोडल पेपर डेली देखेंगे और एक एक मोडल पेपर आप लो और यह जो है आप लोग का परिछा जो है 15 तारिक से यानि कि 15 तारिक से हिंदी का पेपर है तो यह वाला वीडियो को आप लोग लाश्ट तक देखेगेगा आप से रिकेस्ट है तभी आप लोग को समझ में आएगा और तभी आप लोग से 15 तरिक एकजाम में अच्छे से दोस्तों मित्रों के पास भी शेयर कर दीजिए तो देखिए पहला कुस्चन जो है वह है कि अम्बेदकर ने भारत में की बेरोजगारी का परमुख और परतेच कारण किसे माना है अम्बेदकर साहब जो थे वह भारत का परमुख और बेरोजगारी का परतेच कारण किसे मा लोग को दिख रहा है बागी का एंसर आप लोग को नहीं देखेगा तो इसका एंसर हो जाएगा यह नंबर जाती पर था और लाश्ट तक बने रहे और लाश्ट तक देखने के बाद आप लोग को इसी टाइब का कोश्चन एक्जाम में वी देखने को मीड़ेगा तो पूरा वीडियो को देखिएगा अस्किप नहीं किजीगा चलिए देखिए दूसरा नंबर को सब समाज की अवसकता है स्रम तक आप लोग एंसर देते चलिए और साथे साथ वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिए और अपने दोस्तों मित्रों के पास सेर भी किरते रहें हूँ आर्स सुद्र किसकी रचना है महत्मा गांदी को अतिनमिस को भीम्राम बिटकर को मैक्स मुलर को तैया जो है भीम्र कौन है गिर्धर गिर्धर है सेन सहाव है खोखा या सेन सहाव की पतनी है तो ए बी सीडी में आप लोग जवाब देते जाए और आप लोग एंसर और वीडियो को सेर करते रहें और जो ही प्यारे बच्चे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और वीडियो को लाइक आप लोगझ ज़रूर कीजिए लाइक करने से क्या होता है मोटिवेसं मिलता है जिससे हम लोग ृडियो बनाने में थोड़ा और विमज़ा आता है तो इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए लाइक करने से आपको कुछ एक रुपया घंड नहीं चाएगा एकल तो गोन जीतलते हैं तो Miami by आगे देखिए चेनंबर में खेने म्सिजनने सच्चा भारत कहां बसता है सच्चा भारत जो है कहां बसता है को वहती tail खलिहानों में बसता है बगीचे में बसता है या गलियों में बसता है तो सच्चा भारत जो है कहां बसता है तो गाउं में बसता है कहां बसता है तो गाउं में बसता है आठ नंबर में देखी, भारत में से हम क्या सीखे, पाठ, गद की कौन सी विद्या है, भासन है, निबंध है, कहानी है, रेखाज्चित्र है, यहाँ जुए क्या चीज है, इसका आप लोग एंसर दीजी, तो साथ का एंसर हो जाएगा A नंबर, यहाँ जुए क्या चीज है, भासन है आगे देखिए आठ नंबर क्यों आठ नंबर कोश्चन है कि दूसरे के इसारों पर भटकने वाले लोग को क्या कहते हैं विदमान ग्यानी मुड या भले लोग तो इसे जो है मुड यानि की मुर्ख लोग कहते हैं कौन से दूसरों के ग्यान पर बदरने वाले मुर् नाम कैसे मैक्स मूलर जीथा उनका पीता का नाम कैसे था विरां मुलर या विले हेल मुलर या बी एल मुलर कि ये फिर भी दे विदेन मूलर तेष का एंशर हजायगा सी नंबर बिल हेलम मूलर उनची बिल Bowl मूलर और आप लोग वीडियो जरूर शेयर किजी अपने दोस्तों मित्रों के पास किया हूं कि आप लोग का डेक्ट जो है क्या हो गया फिक्स हो गया पंदरा तारीक को आप लोग इस तरह का अब्जेक्टिव जरूर देखने को मिलेगा और मॉडल पेपर है बावुरी या जो है क्या है मॉडल पेपर तो इसी तरह का आप लोग को अपजेक्टिव रहता है तो वीडियो को सेर जरूर किजिए और जो भी प्यारे बचेश नए है वो चैनल को सब्स्राइब जरूर के लिए ताकि कलास तेंथ का जितना भी वीडियो आ नोटिफिकेशन अल कर ली जीगा एक अपको अप्लोड कर दिया जाएका हम लोग शारे छे बजे के बाद जो है लाइव कलास चलता है और एच्छे वज़े से लाइव क्लास चल रहा है चेप्टर वाई चेप्टर का होँआ पर आप लोग अबजेक्टिव जरूर देखिए और यहां पर मॉडल पेपर देखिए तो इसका एंसर क्या चीज़ हो जाएगा सी नंबर हो गया आगे देखते हैं आगे बढ़ते हैं 10 नंबर क्यों तो इसका इंसर क्या चीज़ हो जाएगा दी नंबर हो ज़्या मैक्स मूलर ने किये थे आगे देखिए इक ग्यारा नंबर क्यों है कि परंपरा का मुल्य आंकन के रचनकार कौण है रामबिलास सर्मा सर्मा गुणाकर मुले अस्वगवाज परि महत्मा गांधि तो परंपरा का मुल्यांकन का जो रचनकार हुए किन की रचना है जारी पर साद्विवेदी की बिनोद कुमार सोकल के यतनुपनिस्त लिके असोग बाजबेई की तहिया जो है किसकी रचना है तहिया जो है असोग बाजबेई जी की रचना है आगी देखिए तेरा नंबर क्यों तेरा नंबर कोस्चन है कि असोग बाजबेई जन्म कभ हुआ था 16 जर्वणी 1942 भी को 16 जन्मरी 16 जन्मरी उनिस्ट 14 जन्मरी 1040 फिए को चन्मरी उनिस्ट23 को तह ये बी सी्टी में आप लोग इंसर दीजिये और जो भी चोड़ा नमबर कुष्चन में देखिए चोड़ा नमबर कुष्चन है कि मचली सिर्सक पार्ट के लेखा कौन है यह 30 मिस्थ है यह जारी परसा दुवेदी है बिनोल कुमार सुकल है यह नलील परसा विलोचन सर्मा तो चौदा का एंसर क्या चीज हो जाएगा सी नमबर बिन की नाना कौन थे सिखों के संदिक से पर्थम गुरु झान है कि मूझे आगे दोता बीत्त की र archives कविर के गनायना कैये की U और अघेर करेदउन और दोता समे आलें औंध्गोना श्रहते है तो भी कमें अन्योंता दोतां ह क्ना पूझे १। के यहां जो है गुरु नाना की रचना है गुरु नाना की आगे देखिए नाखुन के वह बढ़ते हैं हिंदी की बिद्या कौन सी है ललत निवन्द कहानी है कवीता है उपनेयास तो इसका एंसर हो जाएगा यह नंबर या जो है ललित नीवन्द है अठारा नंबर की ओर देखिए अठार नंबर में है कि बिरह लीला किसकी रचना है रस्खान की कवीर की घनानंद की प्रेम घन की बिरहा लीला किसकी रचना है रस्खान की कवीर की घनानंद की प्रेम घन क से इस इसका एंसर हो जाएगा सी गुनान्द द्हृ दृख ऑगी देखिए अठाब उटाब नमबर में टोटल हम लोग च कोश्चन करेंगे इस में सोकर लेए पस हिसमें हिंदी में कितना सवक कोष्चन मॉडल पोश्राइन जो रहता है इतना करता है 100 कोश्रन का आप लोग हिंधी में जो है कितना विच्छा जाएगा सो गो सनौस्ट में आप लोग को जवाब देना है 50 कोश्रन का तो 100 कोश्रन हम लोग एक मॉडल पेपर करेंगे तो घनानंद का जान कभ हुआ था इसका इंसर हो जाएगा 1689 विक पास आगे देखिए बीस नंबर की बीस नंबर कोश्चिन स्वादेशी कभीता किसकी संकलित है प्रेम गन स्वादर्श के या जिनर जिर्न जनपद से या भारत परियाग से या परियाग राम रामा गमन से तो इसका इंसर हो जाएगा ए नंबर प्रेम सर्वस से आगे देखिए 21 नंबर कोश्चिन है कि दही वाली मंगमा किस भासा में अनुदित है दरही वाली जो मंगमा किस भासा में अनुदित है उडिया में है कन्नार में है भोजपूरी में है लली तम्मिल में तो यहा जो है द फ्रेंच लेखकते यह जो थे रूसी लेखकते कौन थे रूसी लेखक तैस नंबर कोश्चन में देखिए कि नौवत खाने मिवादत पार्ट के केंदर में कौन है महात्मा गानिया अस्वकवाज पर यह बिस्मिल्ला खाया गुना कर मुले तो इसका एंसर हो जाएगा बिस्म नंबर सहनाई था आगे देखिए 15 नंबर की और 15 नंबर कोश्चन है कि अच्छो की कहानी किसकी रचना है मैक्स मूलर की गुनाकर मुले की विर्जु माराज की रामिलास सर्मा की तो इसका एंसर हो जाएगा बी नंबर गुनाकर मुले की आगे देखिए 26 नंबर की और 26 न सा भी लगान्दि की सताइस में देखिए सताइस नंबर कुश्चन है कि बहादुर को लेखा के घर कौन लाया था लेखा की बहान लेखा की साला लेखा की भाई लेखा के चाचा तो लेखा की साल gebracht आगे देखिए 28 नमबर कोश्चन 28 नमबर कोश्चन में कि सुजाता का बास्तविक नाम क्या है करनिका है दीप सिखा है एम रमानूजन है या एस रंग राजन है तो सुजाता का बास्तविक नाम जो है वह क्या था एस रंग राजन था 29 नमबर में देखी 29 नमबर में है कि साथ कोड़ी होता कहां के परमुक कथाकार थे बिहार के मदरास के उडिसा के लखनव के तो यहां जो है उडिसा के हैं कहां के हैं उडिसा के आगे देखिए तीस नंबर कोश्चन में, तीस नंबर कोश्चन है कि मंगमा किस सहर में दही बेचा करती थी, मैसूर में, मदरास में, बंगलोर में, उडिसा में, ता मंगमा जो है किस सहर में दही बेचा करती थी, तो वह जो है बैंगलोर सहर बेचने जाती थी, कहां बेचन साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो नया है चेनल को वो चैनल को सब्स्क्राइब कर लिजिए इसी तरह का मोडल सेट पाना के लिए और क्लास तेंद का तयार अर आप लोग का सारे 6 वजेस जो है वह लाइव क्लास चलता है उस टाइम पे आप लोग को अभी चैप्टर वाई चैप्टर औजेक्टिव करवाय जा रहा है बैस जो चल रहा है क्रिश्न चक्र बैस चल रहा है तो उसमें आप लोग जरूर लाइब क्लास भी देखिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों मित्रों के पास भी सेर जरूर कीजी वीडियो कि पूर पूर भचपन वाजिई देन तुर मंगु जी से तरह से लार यहांत और हिंदी हो लोग करवाएंगे तो पाज यानिकी 500 कोश्चन टोटल जो है 500 कोश्चन करवाएंगे 500 कोश्चन में बनाना कितना है आप लोग को 50 कोश्चन तो हड़ा आई यहीं से कोश्चन लड़ेगा एदा हम 100% की गरांटी लेते हैं इससे बहार आप लोग को कोश्चन देखने क्यों नहीं मिलेगा एद है हैं चलिए आगे देखी कोशन मुंग जन्म से पगलती यह तोगया 33 नंबर कूश्चन देखिए रची सिर्ष नंबर क कि लुगल साहित की कौन विद्या है, निबंध है, कहानी है, अस्मरन है, नाटक है, तो यहाँ जो है कहानी है, क्या चीज़ है, कहानी, आगे दीए 35 नंबर में, 35 नंबर कोश्चन है, कि हम बार बार नाखुन क्यों काटते हैं, स्वच रहने के लिए, बरवर्तक समापन है तू, या सु समापन के लिए, 36 में देखिए, 36 नंबर में नागली लिफी पार्ट साहित में, कौन विद्या है, निबंध है, डाइरी है, नाटक है, कहानी है, तो यहाँ जो है, क्या चीज़ है, निबंध है, आगे देखिए, 37 नंबर कोश्चन है, कि पठित पार्ट के अधार पर बता ये, कि मोटर कार को खत्रा किस से हो सकता है, सीमा से, रजनी से, आली से या खोखा से, तो मोटर कार की खत्रा किस से हो सकता है, तो यहाँ जो है, खोखा से हो सकता है, किस से खोखा से, 38 में देखिए, 38 नंबर कोश्चन है, कि भाई चारे का दूसरा नाम क्या है, राजतांत लोकतंत स्रम या सहयोग तो भाईचारे का अर्थ क्या होता है लोकतंत में क्या होता है भाईचारा के रूप से राते हैं उन चालिस नंबर के और देखिए भारत की संविधान अवाधी कहां बसती है नारों में या महानगरों में गाउं में या मंदिरों में भारत की अवाधी सरवाधी का वाधी जो है वह गाउं में बसती है कहां बसती है गाउं में आगे देखिए चालिस नंबर में चालिस इन्जिनियर का जा रहा हूं या क्थन किसका है सेन्षभ साहब का मिस्टर सिंग का या गिर्धरलाल का या मुखर जी का तो यह जो कथाने किसका है को सेन साहब का आगे देखिए 43 नंबर क्यों 43 नंबर कोश्चन है कि हितो पदेश का जर्मन भासा में अनुवाद किसने करवाया महतमा गांदी ने मैक्स मूलर ने गुनाकर मुली ने तो किस ने करवाया था तो मैक्स मूलर ने करवाया था आगे देखिए 44 नंबर कोश्चन 44 नंबर कोश्चन है कि नीवन्स विद्या का संबंद किस से है खगोल भी ज्यान से मानब भी ज्यान से बनास्पति भी ज्यान से भूगर्व भी ज्यान से तो 44 का एंसर हो जाएगा B नंबर मानव विज्ञान से पैतालिस नंबर कोशन देखिए कि किस देस के लोग बड़े बड़े नक पसंद करते हैं अंग देस के, गांधर देस के, यह काई-काई देस के, यह कौड देस की तब पैतालिस का एंसर हो जाएगा D नंबर गौड देस की जाएगा सी नंबर गुना कर मूले की 47 नंबर क्यों रही है 47 नंबर में है कि नेवारी भासाएं किस लीपी में लिखी जाती है देवनागरी लीपी में खरोष्टी लीपी में सौर सेनी या ब्राहमी तो नेवारी भासाएं जो किस लिपी में लिखी जाती है तो बुखा देवनागरी लिपी में लिखी जाती है अर्थालिस नदेखी आर्थालिस नमबर में जिंदकी और जोग किस लेखा की रचना है विम्रावां रम बेदकर की गुनाकर मुल裡 की अस०क वाजपै के अमर कांद की तो जिंदकी और जोग जो है यह वह अमर कांद की रचना है उन्चास नंबर क्यों रही है बहादूर कहां भाग कर आया था बहादूर कहां भाग कर आया था भाग भुपाल से नेपाल से बंगलादेश से या तिबद से बहादूर जो आया था कहां से भाग कर आया था तो वह जो है नेपाल से भाग कर आया था पचास नमबर कुश्यन देखिए कि लेखा ग्राम बिलास सर्मा के गाउं का नाम क्या था उच गासानी या उच गाउं सानी या फिर उच गाउं सैनी तो इसका एंसर हो जाएगा बी नमबर उच गाउं सानी नाम था इनका आगे देखिए एक क्यामन में पंडित बिर्जु महराज किस घराने के बंसज थे बनारस घराने के लखनव घराने के डुम्राओं घराने के या जैपुर घराने के तो यह जो थे लखनव घराने के बंसज थे कहां कौन से घराने के थे तो लखनव घराने के बंसज थे आगे देखिए बामन नंबर की उर्ट बामन नंबर में है कि भौतिक बाद का अर्थ भाग बाद नहीं है या किस निवन्द की पंगती है नागरी लिपी की परंपरा का मुल्यांकन की श्रम विवाजन रजाती पर था कि नाकुन क्यों बढ़ते हैं कि इसका एंसर रजाएगा बी नंबर परंपरा का मुल्यांकन का त्रीपान नंबर की ओर देखिए त्रीपान नंबर क्यों है कि विर्जु महराज का संबद है तबला बादन से या संतुर बादन से या बासुरी बादन से या इनमें से कोई नहीं तो त्रीपान का एंसर डी नंबर जागा इनमें से कोई सब्सक्क्राइब में निर्माला जो थी पाउन थी लेखा की बहां थी लेखा की पत्नी थी लेखा की विस्तिदार थी लेखा की मां थी तो लेखा की यहां जो थी पत्नी थी निर्माला जो थी वहां लेखा की पत्नी थी महात्मा गांदी को ड़क्ट्र रजिन प्रकास को जबारल नहरू का या बाल गंगा ध़ार तिलक का तो यहाज जो है महात्मा गांधरिक और जन्म दिवस को अहिंसा दिवस की रुप में मनाया जाता है संतामन नमबर में देखिए गुरू नानक पंजावी के अलावे और किस भासा में कविताया लिखे हैं उड्या में हिंदी में मराठी में बंगाली में तो इसका एंसर हो जाएगा बी नमबर हिंदी में आगे देखिए संतामन अंठामन नंबर की और अंठामन में है कि रंपा दायुक्त मुत क्रिष्ण भक्त कभी कौन थे रस्खान थे सुमित्रानंद पन थे प्रेमघन थे या बिर्यन दंगवाल थे इसका एंसर हो जाएगा ए नंबर रस्खान थे आगे देखिए 69 नंबर में 69 नंबर में रस्खान का रचनाकार था सह जहां का सासनकाल या जहांगिर का सासनकाल यहमाई का सासनकाल या कबर का सासनकाल तो 69 का एंसर हो जाएगा बी नंबर जहांगिर का सासनकाल आगे देखी 60 नंबर क्योंड 60 नंबर में है कि वियोग में साच्चा प्रेमी को जो बेदता साहत और उसके चित में जो विभिन तरंगे उठती है का चितरन किया है घनानान ने अनामिका ने रेनर मारिया मिलके ने या वारन हेंड विरेंड डेंगवाल ने इसका एंसर हो जाएगा यह नंबर घनान नंदी 61 नंबर क्यों रहाईए 61 नंबर कोश्चन है कि प्राजय में कौन सा उपसर्ग है प्राजय देखिए प्राजय को जब हम तोड़ेंगे तो प्रा पलस जय तो उपसर्ग पूछा है उपसर्ग जो होता है फाइस्ट वाला देखिए फाइस्ट वाला जो होगा क्या चीज़ हो जाएगा उपसर्ग होगा फाइस्ट वाला जो होगा उप सर्ग होता है और इधर वाला जो है परते होता है क्या चीज़ होता है परते होता है तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगे और ये बहुत जाद है आप लोग को देखने को मिलेगा देखिए अब ग्रामर शुरू हुआ इसमें शुद भाग क्या आपको लिखा हुआ है राम ने पुस्तक खरीदा या राम रामम पुस्तक खरीदा या राम ने पुस्तक खरीदी या इन में से सभी तो इसका सुद भाग जो हो जाएगा वह सी नमबर वेगा राम ने पुस्तक खरीदी आगे देखिए 63 नंबर में 63 नंबर कुश्चन है परिनाम बाचक भी सेशन है नया पांच थोड़ा सा या सुन्दर सा तो यह थोड़ा सा जो है परिनाम नाग भी सेशन मतलब इसे परिमान मतलब अथवा परिनाम का पत्चा चले थोड़ा सा मतलब कुछ भी समान मांग रहा ह गर्भायू आफ कि अबकितdoes है क्ह़ता से मांगर जैसे मान लिजिए आप किसी से मागई चाहिज मान लिज आप के पास डाल बना और वाध बना सबजी किसी पास मांगे लिए खोबन को दिजीए तन्य यानिकि उसे परिमान निकल रहा है क्या चीज़ परिमान निकल रहा है क्या ना है इसका एंसर सी नंबर हो जाएगा आगे देखिए 64 में देखिए 64 नंबर कुश्चन है कि सुध बाक क्या है बादसे निकल रहा है या बास्प निकल रहा है या सिंग दहाल रहा है या संग्रिहा किया है का संधी विच्छेद क्या होगा सर बोद्तम का संधी विच्छेद पूछ रहा है सर बोद्तम कि सर पलस बोद्तम सर्वो पलस उत्तम यह सर्वो पलस उत्तम यह सर्वो पलस उत्तम इसका संधे विच्छेद जो हो जाएगा सर्व पलस उत्तम हो जाएगा सर्व उत्तम तो इस कि गुस्सा पीना मुहावरेकार्थ क्या होता है गुस्सा पीना क्या चीज़ होता है गुस्सा होना क्रोध को दवाना या गुस्से में पानी पानी होना एक रोधित होना तब गुस्सा जब कोई आदमी रहता है और उसको क्या करता है दवाता है मतलब क्रोध को क्या करता है दवाता जब आप गुस्सा ओजाएं और उसको क्या किज़ें तो नहीं कुछ किया रहीकना अंगूठा दिखाना मुहापरे कार्थ क्या होता है समय पर धोखा देना या बेज़त करना या चालवाजी करना या बेइमानी करना तो समय जब आएगा और आप लोग को समय पर काम नहीं देगा यानि कि समय पर क्या कर दिया अंग उठा दिखा दिया या जो है लाइक कर दीजिए और साथी साथ जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और आप जितने भी बिहार बोड के छात्र इस वार तयारी कर रहे हैं 2024 में आप लोग सभी के पास वीडियो को जरूर पहुचा दीजिए इतना अपनी हर एक बच्चा के पास या वीडियो पहुच जाए तो शेयर करने में आप लोग कमी नहीं कि जिए और सर्थ नंबर क्यों रहे है कि अर्शाट नंबर कोश्चन है कि गुप्त का विलों क्या हो दिखाना या पहचानना या चुपाना या परकट तो गुप्त गुप्त मतलब चुपागने इसको परकट कर या गुप्त दान जो कहता है इसको परकट करके दान इसने कहता है गुप्त दान तो गुप्त दान का मतलब क्या हो गया परकट फिर परकट दान हो गया आगे देख या गी वान तो यह जो है सेल इसे परवत का क्या होता है सेल परवत का सेल और फिर गिरी और पहाड़ इस तरह से राता है परवत का संदिय पहाड़ आगे देखिए सत्तर सब्सक्राइब बहु बिरही समास है या बेभाव समास है तो लंबोदर जो है वह कौन सा समास है तो यह जो है कौन सा समास है बहु बिरही समास है आगे देखिए एकत्तर नमबर क्यों रेकत्तर नमबर कोश्चन है कि लड़का आया था कौन काल है लड़का आया था कौन काल है बरतमान काल भूत काल भविश्च काल या इन में से कोई ने लड़का आया था मतलब यह जो है था यानि कि बीट गया और आ रहा है मतलब आ रहा है तो यह भवि तो आया है तो या क्या हो जाएगा बरतमान काल तथा वाला जैसी आप लोग को दीखेगा मतलब भूत काल यानि कि इसका एंसर भी नंबर हो जाएगा जिए भूत काल आगे दिखिओं आम का परियवाची सब्द होगा आम का परियवाची सब्दी भाजी हथ या सैधव या आम्र तो इसका परियवाची सब्द आम्र हो जाएगा किघए सब्सक्राइब 12 यदे डो Jadi नमबर के लुए मघंगे साइच आगि देखिए चएथा पाद 2 समास ह्याग процे देखेंके कर चाज़ bank किऊपिए कि दोनुपद इसका क्या है परधान है तो जिसका दोनुपद परधान होता है उसे द्वयन्द समाज का अगे देखी 76 नंबर के और 99 75 नंबर में हैं कि अनुराग में कौन सा उपसर्ग है अनुराग इसको तोड़िये अनु पलस राग क्या चीजा अनू पलस राग तो शुरू बला आप क्या चीज होता है उपसर्ग परतय हो जाएगा राग और अनू जो हो जाएगा उपसर्ग हो जाएगा और ये वाला को्षण आप लोग को देखिए एक मोड प्लब एक पेपर में आप लोग को चार कोस्चन से पाज कोस्चन देखने को मिलता ही यह उपसर्ग और पर तैसे देखिए अभी आप लोग को तिन चार कोशन आ गए हैंने एक सेट में तो आप लोग इसको जरूर ध्यान में रखेए गए और आप लोग को जरूर है कि आएगा है यह आएगा आगे देखिए असमीता का सही अर्थ क्या होता है पहचान या मना करना या बाहू बाह की सुद्ध है मैं आपका दर्शन करने आया हूँ है मैं आपका दर्शन करने को आया हूँ है मैं आपके दर्शन करने आया हूँ तो मैं आपके दर्शन करने आया हूँ मैं आपका दर्शन करने आया हूँ क्या हो जाएगा सुध्ध बाक बाकी जो है क्या है सद्ध बाक है संझ्या के कितने बेदे देखो को कiegen पुछता है मैं संग में कि 6 5 हर तो कितने बेदा हैं कि 6 ins 2019 देखिए 89 नम्बर में संसार का संठी बिच्चक्र सन सार का संधी बीच्छित करें तो तोड़ देना संधी बीच्छित कर देना तो सन उपर मां है तो सम हो जाएगा पलस सार तो सम इसका इंसर कहां दिखला है वी में तो इसका इंसर भी हो जाएगा सम इंद्र का परियवाची सब्द क्या होता है तो सूर्पति महेंदर देवे जाएगा देव राज हो जाएगा इंद्र का परियवाची सब देव राज मतलब देव तक क्या है राजा है वेदना के परते देखो बेदना का परते पूछा तब पलस दना तब वे क्या हो जाएगा उप सर्ग और दना क्या हो जाएगा परते हो जाएगा तब परते दना ऩाईगा दना आपको कहा दिख रहा है सी नंबर में तइसका हो जाएगा पर तय बिरासी नंबर में आईए कि मनूस कौन सा संगया है मनुस कौन संग्या है मनुस कौन संग्या है जातिवाचक, बेक्तिवाचक, भावाचक, समो बाचक तब मनुस क्या रहता है समो में रहता है नहीं रहता है भाव इसका अर्थ पता चल रहा है नहीं चल रहा है जातिवाचक, बेक्तिवाचक मतलब जिस पर किसी खास ब्यक्ति का अधिकार होता है, इस मतलब कोई नामम्त नहीं है, और मनुस बोल दिया, तक कौन मनुस के बारें बोला ही पता चल रहा है, तक इसका हो जाएगा, मनुस मतलब पूरे जाती का बोद ऑगया, मनुस में जितने भी नर्नारी आते हैं, सभी क सब बोध हो गया है राम क्रिस्न गवापाल उपाल सव हो गया सभी मतलब राधा मोखन सीता गीता रीता सभ क्यों चि clerik में आ आ गया जाती बाक्चश संग्या मतलब मनुस भोल दिया आने की पिर्द्वय पर जारा मनुस जतना जाएमोसे सभी हो गया आएगे देखी परते हिसे कि इतने बेदें से नहीं तरह है दोब दो बेद होगा तिन मेद होगा चार बेद होगा पाचव अहाई todo धनकी जूह Anyway नमबर में 84 नमबर कुश्चन है निम लिखित में कौन सब्द सुद्ध है देवनागरी देवे नागरी या देवनागरी तो इसका एंसर हो जाएगा देवनागरी नमबर जो है क्या है सुद्ध सब्द है पचासी नमबर की वर आई है निवन में कौन सुद्ध सब्द निवन एंसर हो जाएगा इसका एंसर ए नंबर हो जाएगा अना अधीकार हो जाएगा 66 नंबर में रही शासी नंबर में है कि आमरन सब्द का उपसर क्या होगा आ मा इमा यह इम तो आमरन तो आ पलस मरन तो क्या हो जाएगा आमरन और इसका एंसर ए हो जाएगा अब देखो आगे देखिए कि निवन में से कौन निष्चे सब्द का बिलोम है निष्च्य का क्या होगा अनिष्च्य यानि की उप निष्च्य आप लोग को एकजाम में देखने को मिलेगा और आप लोग का डेट फिक्स हो गया है और आप लोग का पाच मोडल से करवाया जाएगा यह पहला मोडल सेट है तो वीडियो को लाज तक जरूर देखिए और अपने दोस्तों में तो के पास सेर किजिए और जो भी प्यारे बच्चे नहीं हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए ताकि इसी तरह का वीडियो आप लोको डेली मिलते रहे है और जो अभी तक लाइक ने किए वीडियो को लाइक कर दिजिए तो चलिए इसका विंसर क्या हो जागा बास्तविक सब्द का परते क्या हो जाएगा तो बास्त अविक बिक देखिए बास्तविक मतलब लास्ट में आपको देखिए देखने को बिक को तोड़ेंगे तो यह इक में बदल जाएगा बिक जो है बिक तो लास्ट में एक एक मात्रा आ रहा है तो यह होगा ए ए ए ए तो इसमें एंसर डी हो जाएगा एक का मतलब होता है इक देखो रूची सब्द का भी सेशन तो रूची सब्द का क्या होगा रूची कर या रूची होगा या रूची होगा या रूच रूचना होगा या रूची कर होगा आगे देखिए नबे में नबे में है कि महासय सब्द का इस्ति लिंग रूप क्या है महासई है महासया है महासिनी है या महासी है तो क्यानुमे नंबर कुश्चन है कि भानुमति का पिटारा मुहावरे का क्या अर्थ है भानुमति की अटैजी या अनावस्यक बस्तों का भंडार या भानुमति की संपति या भानुमति की गुलल तो इसका एंसर रहेगा अनावस्यक बस्तों का भंडार चली बानुमे नंबर क कि योड़ देखिए बानवे नंबर कुश्चन है कि आज्यान सब्द कौन समास है बहुबिर्धी समास कर्मधारे समास नई समास या तत्पूरुष समास तो बानवे का एंसर हो जाएगा सी नंबर नई समास हो जाएगा आगे देखिए निमन में से कौन भाव आचक संग्या हैं बुड़ हापा पहाड नधplease राम तो यहाजो बुड़ हापा को मतलब भाउ भाउ को परकट कर सकते हैं बुढ़ापा जो क्या है समझने का यानि कि भाव से उसका पता चलता है कोई बुढ़ादमी बुढ़ा हो गया चलने में अस्थमर्थ है खाने पीने में तब बुढ़ापा क्या है वह जो है हम उसको समझ सकते हैं कि बुढ़ापा हो गया जैसे सुन्दरता को क्या हो भाव से क्या हो गया स्पर्ट क्यूंवा इतना सुन्दर है वह उतना बुढ़ा है कि बोले गदू के जी बुढ़ा एक तीन के जी बुढ़ा इस तरह से तो नहीं होता है 94 नमबर में देखिए खेत सब्द है देशा जै तदभाव है या फिर ततशम है तो यह जो है तदभाव है क्या चीज़ है तदभाव है 95 नमबर क्यों रहे है सत के लिए आगरा के लिए एक सब्द है सत्य गरा या सत्या आगरा या सत्या आगरा तो इसका एंसर हो जाएगा सी नंबर सत्या गरा 96 नमबर क्यों रही है 96 नमबर कोश्चन है कि वह छत से गिर पड़ा या किस कारक का उदारन है आपादान कारक करता कारक कर्म कारन और कर्म कारन तो यह जो है आपादान कारक कर्म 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 कर इच्छाम आप 97 में देखिये 97 में नम्पर में गह का उचारना स्थान क्या है टालू मूठोbe अंठ या ओउस्ट गह जाुचसे बूल रहे हैं क्या चीज़ भर तो है उचारना स्थान गण्ट से होगा तरल कऊ वर में कर खा कघा अग अंग की छिटाव का सर्वनाम होगा आने स्चेवाचाहि हो निस्चे वाचेक्स के त्मक छाइब पूछने का बोध हो रहा है मतलब प्रेशन पूछ निगате इसका एंसर प्रस्न बाचक सरवनाम हो म्ला देखे निनान में में चोर सब्त का विलोम होगा चोर सब्द का विलोम निर्दोस अच्छा गुनवान साधू तो चोर जो रहता है इदम साधू बनके रहेगा इदम चलिए सो नंबर कोश्चन देखते हैं और ये लास्ट कोश्चन मेरा रहेगा इस मॉडल से इदका सो नंबर मॉडल से समापत था भारत के परधान मंत्रे किस पदवन्द का उधारन हैं संग्या पदवन्द का विसेशन पदवन्द का सरवनाम पदवन्द का या किर्या पदवन्द का यह जो है संग्या पदवन्द का उधारन है तो हम लोग टोटल सो कोश्चन यानि कि एक मोडल पेपर हम लोग देख और जितने भी प्यारे वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजी और साथ ही साथ अपने दोस्तों मित्रों के पास सेर जरूर किजिएगा और जो ही प्यारे बच्छे नहीं है वह चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि इसी तरह का वीडियो आप लोग को तक जाई हैं जाए भारत आप लोगाशते रहें मुश्कुराते रहें और मन लगाके परहाई करते रहें तक आप कर दो